Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं मनी मार्केट और Capital मार्केट के बीच का डिफरेंस। अभी जो आपके सितंबर में एग्ज़ाम हुए थे जून टर्म एंड के, तो उसमें ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था MEC 105 में। तो दिसंबर एग्ज़ाम के लिए भी इस टॉपिक को प्रिपेयर कर लेना आप लोग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मनी मार्केट किसका पार्ट है? फाइनेंशियल मार्केट का पार्ट है, जहाँ पे लेंडिंग और बोरोइंग होती है, जो होती है वो शॉर्ट पीरियड के लिए होती है, अप टू वन ईयर, ठीक है, एक साल से ज़्यादा की नहीं होती, एक साल से कम की होती है। और Capital मार्केट भी फाइनेंशियल मार्केट ही है, लेकिन यहाँ पे जो लेंडिंग और बोरोइंग होती है वो मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए होती है। कैपिट-, मनी मार्केट इनफॉर्मल होती है, Capital मार्केट जो होती है मोर फॉर्मल होती हैं। मनी मार्केट जो है इसमें commercial bank, financial bank, chit fund, central bank ये सब आते हैं। और Capital मार्केट में insurance company, stake holders, mutual fund, stock exchange, ये सब आते हैं। मनी मार्केट ज़्यादा लिक्विड होती हैं क्योंकि जल्दी से ईजी पैसा आपको मिल जाता है, ठीक है, क्योंकि एक साल से कम समय में। लेकिन Capital मार्केट अगर मनी मार्केट से हम कंपेयर करें तो कंपैरेटिवली लेस लिक्विड होती है। नेक्स्ट है मनी मार्केट किस में डील करता है? बिल ऑफ एक्सचेंज में, कमर्शियल पेपर में, ट्रेजरी बिल्स, तो इन सब चीज़ों में और, और भी हैं। और Capital मार्केट किसमें डील करता है? इक्विटी, शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड्स वगैरह में। और लास्ट है इनका डिफरेंस कि जो रिटर्न होता है मनी मार्केट्स में वो लो होता है। क्यों? क्योंकि शॉर्ट पीरियड के लिए होता है। दूसरी जगह Capital मार्केट में जो रिटर्न होता है वो हाई होता है क्योंकि ये हायर ड्यूरेशन के लिए होते हैं। तो बस यही छः डिफरेंस थे। फोर मार्क्स का आपका ये क्वेश्चन था एग्जाम में, तो सिक्स डिफरेंस इनफ है। आई होप आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.